नमस्कार दोस्तों मैं बाब उना पटेल आप सबका अपने यूटूब चैनल बाइलोजी जोन में आज एक बार फिर से स्वागत करता हूँ चैनल बाज़ी जोनियों करता है। थो कुछ लोग यहां पर यूनियों को पढ़ रहे एधा नली देंस को भी पढ़ लिया। अब इसके classification की अगर हम बात करें, classification इसके अवरगी करण की बात करें, यूनियों के अवरगी करण, तो आप जान रहें कि इसका phylum क्या है दोस्त, phylum इसका है molluska, ठीक है, phylum क्या है molluska है, और इसका class है palisipoda, आप जानते हैं gastropoda का सदस्य था पाइला, ठीक है, यह palisipoda का स देखें, तीन नाम है भाई, तीन नाम है, ठीक है, तो palisipoda है, और bivalvia है, और lamely branchieta है, तीन में इसके class के नाम है, कुछ भी आजाए, आप इससे, आप समझ लीजीगा, ठीक है, अगर इसके order की बात करें, दोस्त, order की बात करें, तो इसका जो order है, you lamely branchia है, you lamely branchia है, इसक ठीक है, इसके family होती है, family हम देखिए, थोड़ा सा लग से लिख दिये है, अब और खास बात इसकी देखा जाए भाई, ये कहां पाजाता है, union, union कहां पाजाता है, found in lack, ये है, lack में भी होता है, ठीक है, जील rivers में, और streams में जो धाराये है, नदियों के उसमें भी मिलता है, ठीक है, body has, cell, body has, cell, इसमें भी इसकी सरीर जो होती है, ये क्या रखती है, कवच रखती है, ठीक है, covered by calcareous, जो किसके दोरा बन करके घिरी होती है, calcareous होती है, cellage exoic skeleton, जो बाहर से इसको सुरच्छा प्रदान करती है, बाहर से घेरे रहती है, ठीक है, इसके जो cells होती है, cal जो skeleton की तरह है, यह कार करती ही, बाहर की तरफ से आवरण बना करके, इसके body को ढगे रहती है, इसके अंदर जो भी होता है, visceral moss, ठीक है, बिल्कुल सेम ऐस पाइला की तरह है, ठीक है, कैसी देखिए, cell सेम ऐस पाइला, ठीक है, जैसे पाइला को आपने देखा, उसी तरह है, यूनियो भी है, अब इसके cell जो होती है, इसमें तीन लेयर होती है, इसके cell में कितनी लेयर होती है, इसके कवज में तीन लेयर है, एक तो periostrachum है, दूसरा primatic है, और तीसरा necry layer है, ठीक है, अब इसमें priostrachum जो है, और primatic जो है, ठीक है, priostrachum, primatic, यह दोनों जो होती इसके किनारे होते हैं इसके किनारे होते हैं यह कौन परियास्ट्रेकम और प्राइमेटिक अगर हम यहां पर और भी बात करें तो बताया पूरे सरफेस पर पाई जाती है अब अगर इसके हम external structure की बात करें, तो इसका external structure है, देखे कुछ इस परकार से है इसका external structure जैसे हम देख रहे हैं, तो अगर इसका बाहर ही स्वरूप देखा जाएं देखेए, यह है पूरा जो structure आप देख रहे हैं, यह है union, ठीक है, यही पूरा union है, अब इस में आप देख रहे हैं बिल्कुल जो उभार मा सनचना है बीच का मिडिल जहां से यह जो है लाइन्स जाकर कि स्टार्टिंग हो रहे हैं तो उस भाग को कहते अंबो और यहां पर उपर की तरफ सनचना है देखिए नीचे की तरफ फूट है नीचे की तरफ क्या है फ यहीं से कहलाती है लाइन साप ग्रोथ झाल यह इसमें दो वालब होते हैं एक तो इदार और एक इसके पीछे साइटे में ठीक है दो यह ख़ू जाता है वीचा ते तो यह थूल जाता है वीच उ भीच लेकिन यहां खास बात यह है, यह जो है commercial use का इन ही किया जाता है, पालन इंडेस्टि में, जो परमोती बनाई जाती है इस यूनियो का ठीक है इस यूनियो का जो है commercial use नहीं होता है बलकि commercial use जो फर्मेशन के लिए किया जाता है वो दो इसकी परजातिया है तो देखे फर्मेशन के लिए एक पिंग टाड़ा बलगेरिस है जो सबसे ज़्यादा पूछा गया है पिंग टाड़ा बलगेरिस और और अगर इसके हम आगे बात करें तो देखिए इसकी अगली खास बात क्या है इसकी अगली खास बात क्या है उसको भी थोड़ा सा देख लिया जाए देखिए इसकी अगली खास बात जो है the mental mental को pyelium भी कहा जाता है the mental अथवा pyelium consist of two phlesy lobe, दो phlesy lobe के द्वारा भना होता है phlesy का मतलब आप समझ रहे हैं कि तोड़ा सा mansal, ठीक है mansal इसके जो दो लोब होते हैं उसके अंदर जो है इसको हटाईए दो लोब में अडलाग होगा इसके अंदर जो है mansal, गुदेदार कुछ होंगी इसका visceral mask समझ रहे हैं और ये जो लोब होते, दो भाग में बटे होते हैं दो भाग में बटा होता है इसका जो लोब होता है ठीक है? एक तो डार्सल जो narrow tube रखता है और एक ventral जो broader और longer tube रखता है broader और longer tube रखता है तो डार्सल जो होता है इसका darsal और एक ventral तो डार्सल जो है नेरो ट्यूब रखता है कैसा है? नेरो ट्यूब is x-current, x-current और x-healent siphon, या आप आध्यान रखियेगा, देखे ये क्या करता है? पानी को इंटर भी करता है, पानी को अउट भी करता है, यहीं इस CP के अंदर, पानी अंदर भी जाता है, और अंदर जा रह गभी होती है उसको आप देखिए जीटा रहती है तो ऐसे पिछिकारी तरह मारती है पूरी पानी उपर जो hurtकारी की तरह मारती है तो मारती है तो хлed n पानी पानी लेंगी तभी तो अच्छिकारी तरह बाहर आंके से popo Apr तो देखें, जो darsal narrow tube है, अब समझ रहे हैं manner tube है, x current का काम करता है। या इसे x diret siphon का जाता है, क्योंकि इसकी दवरा अंदर से water जो होती है, बाहर की तरफ जो है, थो किया जाता है, थीक है, अंदर की तरफ से बाहर की तरफ जाता है water, तो उसे हम कहते हैं X current या इसे कहते हैं exhalant siphon और जो ventral होता है broader और longer tube होता है ये इन current की तरह कार करता है अर्थात इसे नाम देते है है inhalant siphon और इसे बाहर से अंदर की तरह है बाहर से from outer side to inner side of the body water is entered ठीक है तो पानी जो है बाहर की तरप से अंदर इसके body में praise करता है तो व इसके अंदर जो दोनों लोब है, mental लोब, इसके अंदर जो cavity होती है, उसमें क्या-क्या भाग होते हैं, एक तो होता है visceral moss अथवा, visceral hump, ठीक है, पहल का हो गया, visceral moss अथवा, visceral hump, दूसरा हो गया, फूट, यह आप देख रहे हैं, फूट ही हो गया, समझ रहे हैं, labial pulp इसके होते हैं, देखे, इसकी अगली खास बात क्या है, इसकी अगली खास बात क्या है, कि लोको मोसन जो इसमें होता है, इसका लोको मोटरी आरगन जो होता है, वो होता है, फूट, ठीक है, क्या होता है, फूट, adopted for burrowing, जो इसमें बिल, अर्थात बिल तो नहीं बनाते हैं, यह ठीक है लोको मोशन जो इसका होता है तो आप समझ रहे हैं जैसे किसान हल जोता है जब हल जोता है किसान तो वो हल जब चलता है बिल्कुल तो मिट्टी इधर भी इधर भी ठीक है अर्थात जो उसमें गड़ा बनता है वी आकार का बनता है ठीक है वी आकार का उसमें गड़ा पोजीशन बना करके ठीक है जैसे यह CP है बिलकुल और इधर भी इधर भी यह से चलेगा भी ठीक है तो यह साइड होते चले जाते हैं तो इस तरीके से अपने आपको एडाप्ट करता है ठीक है यह अपने फूट के थुरू ठीक है फूट के थुरू अब बॉड़ी जो इसक और यह चयंगर होते हैं जूट कुरू पूट साना वहते हैं यहां यहांपर तो मॉषली किंग भाग में वृवाग में होत्या हैापक कौन कोंकोंसे एक सिंगल टिल होता है तूसरा गोणोंसील तीसरा यूँरस selecting तीन अबाग में बटी होती है ठीक है सिंगल टिल गोणों और यीरोसिल तो जो सिंगल ओवीडल चैमबर होता है इसे पेरिकार्डियम कहते हैं पेरिकार्डियम होता है और इसी में हार्ट होता है हुता है दोस्त acetone और जो गोनाइड उपस्थित होते हैं और जो ए्फितो है इस्में यह एक्स कुरीरिटरी अर्गन उपस्थित होता है, hero seal having oxidatory organ ठीक है, तो ये तीन इसमें body cavity में जो है तीन chamber हैं, single vital chamber है giorno seal हो गया, euro seal हो गया अब अगर इसके respirator system की बात करें, respiratory organ की बात करें, तो जी gray Southern Queen जो भूमीका होती है, दो होती है एक तो mental through the mental एक repair of guilt, एक j facil गिल्स भी उपस्थित होती है इसमें ठीक है जिसे हम टीन इडिया भी कहते हैं इसका इस प्लानेशन हम आगे भी करते हैं ठीक है अभी ध्यान रखिएगा गिल्स भी सहयक होता इसमें अब क्यों गिल्स होता क्यों कि जली जो होंगे उसमें गिल्स होंगे अब एक बात ध्या कहां से हाट से होकर के गुजरती है तो यह बात आप ध्यान रखिएगा दोस्त देखिए अगली खास बात क्या है इसको थोड़ा सा समझीए आप अभी मैं बात ही कर रहा था हार्ट इज त्री चेमबर ठीक है इसका जो हिरदे होता है वह तीन चेमबर वाला होता है ठीक है इ यहां पर दो और किल होता है एक वेंटरी किल होता है यह बात आप ध्यान रखिए कि बहुत ज्यादा बात पूछा गया है कि यूनियो का जो हर्ट होता है कितना चेमबर होता है तो आप ध्यान रखिए कि तीन चेमबर होता है ठीक है पेरिकार्डियम जो होता है वह घेरे पेरिकाडियम इनक्लोजेश थार्ट किसको घेरे रहता है हार्ट को ठीक है हार्ट को घेरे रहता है फिल्ड विथ सीलोमिक फ्लूड जिसमें क्या उपस्तित होता है सीलोमिक फ्लूड उपस्तित होता है ठीक है सीलोमिक फ्लूड होता है और यह पेरिकाडियम चारोर से विडिने मेल के और अमीबोसाइड लोगंुकंपर वावग अब यहां ध्यान रखिए, एक पेर आप किड्नी, वन पेर आप किड्नी, मतलब एक जोड़ी जो है किड्नी होती है, और अज़से हम कहते है किड्नी, अगर है किड्नी सनचना है तो उसे हम नेफरीडिया, क्या कहलता है नेफरीडिया, और आपने समझा है कि इसमें दो तरीक जो सिस्टम है उ मुख रूप से वह जाता है जो आप कई बार जयाधा जयाधा पूचह गया है तो उसका क्या होता है तो तो के बार सारगन होता है ठीक है जो आरगनाबό ठीक है देखिए और अगर हम इसकी बात करें भाई और इसकी हम बात करें तो इसमें मुखरुप से जो सेंट्रल नर्वास सिस्टम होता है CNS have three pair of ganglia ganglia होते हैं तीन जोड़ी ganglia होते हैं इसके central nervous system में ठीक है तीन पेर जो है ganglia होते हैं और जो cerebral pleural ganglia होता है इसमें क्या उपस्तित होगा भाई इसमें head होता है और यह जो pedal ganglia होता है इसमें mostly क्या होता है जो foot होता है foot formation करता है और visceral जो ganglia है visceral organs होते हैं इसमें क्या होते हैं विसरल organs होते हैं ठीक है तो ये बात आप ध्यान रखिएगा कि इसमें जो तीन पेर गैंगलिया होते हैं इसमें headache किसमें होता है और food किसमें होता है और visceral organ किसमें होते हैं किस गैंगलिया में होते हैं तो इसे भी आप ध्यान रखिएगा दे रुठेंट्र एक jodis होता है अप है कि जो एक पेर रुच्टतर्ड होता है इसका काम होता है केमो रेसेप्टर ठीक है किसका काम काम करता है यह chemo receptor का ठीक है, to test the chemical nature of water, ठीक है, जो scattered epithelial होते हैं, यह chemo receptor का कारी करता भी है, photoreceptor का काम करता है, ठीक है, दोनों का ही यह कारी करता है, scattered epithelial जो sales होती है, अब इसके हम बात करते हैं, reproductive system के, ठीक है, reproductive system के, अगर इसके हम बात करें, देखिए, reproductive system के, इसके जननतंत्र जो होता है यूनियों कैसे होते हैं ङसे होते हैं अर्थात इस में होते हैं perform इसमें होते हैं और जो इसमें फ़ाटिमूसटे संबुभा दिटेल नहीं और के तो फर्टिलाजेशन जो होता है इसमें कैसे होता है टेक प्लेस इन वाटर ट्यूब आ फिमेल यानि इसमें फर्टिलाजेशन होता है पानी में जल की धारा में और फिमेल के ट्यूब में होती है ठीक है कहा होती है फिमेल के ट्यूब में होती है इक से यूजली फर्टिलाज होता है वो अनिक्वल होता है और होलो ब्लास्टिक होता है ठीक है अनिक्वल और होलो ब्लास्टिक और इसका मुख इंपोर्टेंट जो कुश्चन है लार्वा लार्वा आप ध्यान रखियेगा बहुत बार पुछा जाता है इसका लार्वा क्या है गलाची डियम ठीक है कौन मतलब क्या हितना माइनुट होताई है का मतलब पॉइंट आफ आ est एक लारवल बaltetीक है लारवल भास, ठेक लार्वल भास च्छ्छ वह जाते हैं किसमें ग्लाची डियम लारवल भास आ सकता है, लारवाल भीसेस ठीक़ा है तो आप इसे ध्यान रखेगा, गलाची डिल्म लारवा में, लारवाल भीसेस भी होता है चलिये इसके हम life cycle की बात करते हैं देखें दोस्त अब इसके अब हम life cycle की बात करते हैं देखें, अभी मैंने बताया कि भाई ये sex-sops separate होते हैं इसमें कैसे ध्यान दिशिए कि ये male union है ये तो male union है ठीक है और ये क्या है ये female union है अब ये male और female दोनों union है अब इसमें कैसे होता है अब ये इसकी ड़़ा देख रहे हैं आप कि ये एक छोटी सी tube है जिसमें से sperm excrete होता है है अब इसमें से sperm जो हुते हैं ठीक है रिलीज होते हैं गये हैं तो पूरे sperm त्यूब के अंदर क्या कर जाते हैं इंटर कर जाते हैं फर्टिलाजेशन विदिन वाटर ट्यूबस किसमें ये इस ट्यूब में फर्टिलाजेशन होता है, इस फिमेल के UNAO के अंदर, अब जैसे ही इसमें होता है, तो इस समय जो होता है, क्या बनना सुरू हो जाते हैं? इसमें उसी समय बनने शुरू होते हैं, इसके अंदर जाइगोड बनेगा, तो लारवल फार्मेशन में जाएगा यह लारवाल मैंने बताए गलाची डिम लारवा होता है इसमें तो इसके अंदर जो है जब इसमें फर्टिलाजेशन की क्रिया होती है जाइगोड बनता है जाइगोड से जो है बनता है लारवाल फार्मेशन आती है तब उस समय क्या होता है कि देख जल में जब यह थ्रो आउट करता है उस समय यह देखिए बिल्कुल इसी तरीके जो इसमें डिस्चार्ज आप ग्लॉची डिया है अर्था इसमें ग्लॉची डियम लारवा का जो फार्मिशन होता है यह एक ग्लॉची डियम लारवा का फार्मिशन आप थोड़ा ध्यान रख करता है बाहर यह छोणता है पूरा उस समय कोई माल की फिस है क्या करेगा ग्लॉचिडिया अटेज टू सौफ्ट एक्स्टीरियर और इंटर गिल साब फिस ठीक है अथवा यह ग्लॉचिडियम क्या होते हैं इसके सौफ्ट वडी पर चिपक जाते हैं अथवा इसके गिल्स मे वाटर के थुरू इसके गिल्स में चले जाते हैं ठीक है अब गिल्स के थुरू अब उस समय क्या होता है फार्मेशन आप सिस्ट का फार्मेशन इसी समय यह देखिए सिस्ट का फार्मेशन होता है ठीक है एराउंड गलाचिडिया ठीक है ग्राउंड गलाचिडिया के चार और यह गिर जाते हैं बिल्कुल नीचे और उसमें यह हो जाते हैं और जैसे ही ये परिपक-पक हो जाते हुच फ्रिह वघो चरोफ हैं कि अ कि अ